Syllabus होता क्यों है? कैसे करें? कब तक करते रहें, पढ़ते रहें, ये Syllabus ख़त्म क्यों नहीं होता? ऐसे से ही कुछ डायलॉग्स हैं जो आप लोग आपस में डिस्कशन करते वक्त कहते होंगे, दोस्तों से, मम्मी पापा से, रिलेटिव्स से, टीचर्स से, खुद से, right? Welcome back everyone to Discover Knowledge. मेरा नाम है ईशा। Yes, this is a situation faced by many, almost everyone. हर बच्चा, हर वो इंसान जो कोई पढ़ाई कर रहा है, जो कोई Syllabus ख़त्म करना चाहता है, उसके मन में ये थॉट हमेशा आती है कि आखिर Syllabus ख़त्म करें तो कैसे करें। ठीक है, आज हम आपको वो tips देंगे कि कैसे Time से Syllabus को ख़त्म किया जाना चाहिए। तो अगर हम अपना एक Time देखते हैं, आपका सेशन बिगिन होता है मई से दिसंबर। ठीक है, मई से दिसंबर। मैं यहाँ पर दिसंबर क्यों बोल रही हूँ वो मैं बताऊंगी, और मई क्यों बोल रही हूँ वो भी मैं बताऊंगी, क्योंकि जनरली जो सेशन स्टार्ट होता है स्पेशली फॉर ट्वेल्थ वो हो जाता है अप्रैल से, लेकिन बच्चे आते नहीं, वो आना शुरू करते हैं मई और कुछ तो बिल्कुल जुलाई से ही आते हैं, है ना। तो आपका मैं मई से लेकर के दिसंबर तक ले रही हूँ। दिसंबर इसलिए क्योंकि उसके बाद प्री बोर्ड्स, फिर बोर्ड्स की तैयारी, फिर कुछ एक्सटर्नल वाइवा चलते हैं, तो और फरवरी में तो आजकल पेपर हो ही जाता है, तो इसलिए मैंने मई से दिसंबर का पूरा ये आठ महीने का समय लिया। अब इन आठ महीनों में आपको पांच सब्जेक्ट हैं जो कवर करने हैं, along with practical file, practical file के लिए पढ़ना, उसकी पूरी तैयारी, एक्स्ट्रा और ये सारी चीज़ें, है ना। तो अगर हम देखें तो ये आठ महीनों को हम डिवाइड कैसे करें। मई, जून, जुलाई, बहुत Time तक तो आपको अपना Syllabus भी नहीं पता होता, बुक्स नहीं आती, कंटेंट नहीं पता होता, लेकिन right from the very beginning पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, ये हर कोई कहता है, मैं भी कहूँगी, पेरेंट्स भी कहते हैं, टीचर्स भी कहती हैं। जो लिमिटेड रिसोर्स, जो लिमिटेड नोट्स, कंटेंट आपको इस ड्यूरेशन में मिलता है, उससे पूरा पूरा फायदा लेने की कोशिश करो, ठीक है। इसलिए इन एट मंथ्स में you have to be dedicated and you have to be focused.
इन आठ महीनों में आपको अपना कंटेंट, अपना Syllabus ख़त्म कैसे करना है, कवर कैसे करना है, इसके बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। आगे करते हैं बिगिन। आप कुछ ऐसे ही होते हो, कंफ्यूज्ड हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करें, कैसे पढ़ें, बहुत ज़्यादा Syllabus है, कुछ इस तरीके से ही बुक्स पाइल्ड अप होती हैं, स्ट्रेस हो जाता है और फिर आप सोल्यूशन चाहते हो कि हम कैसे इन आठ महीनों का जो समय है उसे यूटिलाइज करके अपना कंटेंट, अपना Syllabus कवर करें, ख़त्म करें। क्योंकि हाफ द टाइम तो पढ़ने का मन ही नहीं होता, आधे उसमें से भी आधा समय ये होता है कि यार पढ़ें क्या, क्या पढ़ें ये भी समझ में नहीं आता है ना। तो कोई बात नहीं, उन सब चीज़ों का सोल्यूशन आज आपको यहाँ मिल जाएगा। तो बिगिन करते हैं। ये कुछ ट्रिप्स, ये कुछ Tricks हैं, कुछ Tips हैं जो आपको फॉलो करनी है। बैग है ये पूरा Tricks का जो आपको अपना कंटेंट, आपका Syllabus खत्म करने में आपकी मदद कराएगा। बिगिन करते हैं। पहली चीज़ है इंटरेस्ट। अपने लिए, अपने मन में, अपने दिमाग में, अपनी लाइफ में पढ़ाई की वैल्यू को एस्टैब्लिश करो, इंटरेस्ट डेवलप करो अपना पढ़ाई में। अगर ये हो गया तो आगे आपको Syllabus ख़त्म करने की टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। अपने आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आप पढ़ते चले जाओगे। अब आप कहोगे कि मैम ये कैसे करें, ये ही तो समझ में नहीं आता क्योंकि इंटरेस्ट ही डेवलप नहीं होता, राइट। शुरू में तो बिल्कुल पढ़ने का मन नहीं करता और हर कोई यही कहता है कि बिगनिंग से पढ़ना, बिगनिंग से पढ़ना, बिगनिंग से पढ़ना, तो फिर करें क्या, कैसे डेवलप करें इंटरेस्ट? इनफैक्ट आयरनी पता है क्या है, ऑन द कॉन्ट्ररी इंटरेस्ट तो शुरू में ही पढ़ने का आता है क्योंकि Syllabus कम होता है, पता होता है कि ये लिमिटेड है, इतना ही करना है, तो आप उसे फटाफट कर भी लेते हो। तो अनलेस ये लिमिटेड Syllabus को आप टाइम से इंटरेस्ट के साथ कवर करते हो, उसी को अगर आप आगे टाइम लेकर के पूरा अपने एट मंथ्स कवर करो इसी इंटरेस्ट के साथ, तो देखो कैसे आपका Syllabus कवर नहीं होगा। इंटरेस्ट डेवलप करना पढ़ाई में ज़रूरी है। काफ़ी बच्चे होते हैं जो पढ़ाई को एज अ बोझा, as a burden, as a stress लेकर के पढ़ते हैं, यार क्यों पढ़ना है, पढ़ाई क्यों करते हैं, क्या होगा इससे आगे। वो इसीलिए होता है क्योंकि आप एंड टाइम पे पढ़ते हो। इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि शुरू से पढ़ना शुरू करोगे ना, बिगिनिंग से पढ़ाई शुरू करोगे तो कभी भी वो, वो इंटरेस्ट कभी ख़त्म नहीं होगा। इसलिए इंटरेस्ट जो है वो हमेशा बिगिनिंग से डेवलप करो पढ़ाई में, और वो इंटरेस्ट फिर आपने बिगिनिंग से बिगिन कर दिया ना, ठीक है, इस चीज़ के साथ बैठ गए अगर कि ये मुझे आज करना है, ये मुझे आज कवर करना है, ठीक है, अगली बार हो सकता है मैं ये काम ना कर पाऊँ तो आज ही कर लेता हूँ, ठीक है। अभी आप देखोगे उस टाइम पे होली आती है, फेस्टिवल्स आते हैं, मार्च के आसपास ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, फिर अप्रैल से आपको लगता है कि स्कूल जाना चाहिए या नहीं जाएँ, तो वो इंटरेस्ट नहीं डेवलप होता पढ़ाई में। तो मई से आप बिगिन करते हो अपनी पढ़ाई को एग्जैक्टली एक तरीके से आपका जो सेशन है और पर से जो पढ़ाई शुरू होती है, ठीक है। Right from the very beginning अगर आप अपने ऑनलाइन क्लासेस लेते हो या कोई ट्यूशन आप बिगिन करते हो, कोई एक्स्ट्रा क्लासेस में आप अपने आप को एनरोल करते हो, तो वहीं से आपका दिमाग, आपका जो फिजिकल और मेंटल बीइंग है वो सब पढ़ाई में इन्वॉल्व हो जाती है। So interest in studies will obviously lead to cover your syllabus. आपका Syllabus in Time हमेशा कवर होगा अगर आप अपना डेवलप कर लो स्टडी में इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट डेवलप करना, ये फोकस करते हुए कि मुझे ये, ये तीन महीने मुझे ये कंटेंट खत्म करना है, ये इन आठ महीनों में मुझे ये तीन महीने ये चीज़ कवर करनी है, एक महीने में मुझे ये चीज़ कवर करनी है, तो आपका अपना इंटरेस्ट अपने आप डेवलप होगा। उसके बाद आप एक दिन ऐसा रखो जहां आप रिविजन रखो। तो यही आपका सेकेंड सोल्यूशन है, रेगुलर स्टडी। ये आप एक डे टू डे बेसिस पे कर सकते हो कि यह आज इतना मुझे आज इस दिन में ख़त्म करना है, इतना मुझे इस वीक में ख़त्म करना है, इतना मुझे एक महीने में ख़त्म करना है, या इतना मुझे दो महीने में ख़त्म करना है। तो बोझ भी नहीं लगेगा और इंटरेस्ट भी डेवलप होगा पढ़ाई में, है ना। जब आप लिमिटेड Syllabus करते हो तब आपको लगता है यार मेरे को तो बहुत पढ़ना है, अच्छा लग रहा है पढ़ना, अच्छा लग रहा है। जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तब थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है, तब मन नहीं करता पढ़ने का। इसलिए कहते हैं regular study is always important, क्योंकि अगर आप रेगुलर नहीं रहते हो तो आप पाइल अप करते रहते हो अपने पढ़ाई को, अपने पढ़ाई का कंटेंट, अपना Syllabus जो है वो पाइल अप करते रहते हो। एंड में वो लगता है कि यार इतना कौन खत्म करेगा। तो इसीलिए डे टू डे बेसिस का एक प्लान बनाओ, वीकली प्लान बनाओ, मंथली प्लान बनाओ, उसके हिसाब से अपने शेड्यूल को प्रिपेयर करो, माइंडसेट प्रिपेयर करो और देखो कैसे डेवलप नहीं होता आपका इंटरेस्ट पढ़ाई में और कैसे Syllabus ख़त्म नहीं होता। ये कहना शायद मेरे लिए और सबके लिए बहुत आसान है और आपके लिए शायद करना उतना मुश्किल है, पर अपने आसपास का जब एनवायरनमेंट ऐसा बनेगा ना, खुद से दिमाग से ऐसा एनवायरनमेंट अपने दिमाग में अपने आसपास का बनाओगे तो कभी भी पढ़ाई से दिमाग नहीं हट पाएगा, ठीक है। और इतना कर लो कि एंड में रिवीजन का दिन भी रख सको।
ठीक है, वीकली में अगर आप देखते हो कि मंडे टू फ्राइडे में ये पढ़ता हूँ तो सैटरडे को एक रिवीजन टेस्ट ले लो, अपना खुद से रिवीजन टेस्ट ले लो, देखो मैंने क्या किया वीकली। तब आपको लगेगा यार अगर मेरे को आज 20 में से मैं 11 मार्क्स लेकर के आ रहा हूँ तो मुझे अगली बार इसे कवर करना है, मुझे 20 में से 20 चाहिए। तो आप उसको और आगे डेवलप करोगे कि कैसे और इंटरेस्ट के साथ मैं इसको 20 में से 20 ला सकता हूँ। तो अपना सेल्फ असेसमेंट, अपना सेल्फ टेस्ट लेना, अपने खुद के उस पर्टिकुलर पोर्शन का रिवीजन करना भी उतना ही ज़रूरी है। इसलिए second tip is to regular study. फिर बहुत ज़्यादा बच्चे जो हैं आजकल ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, आपको पता है, और ऑनलाइन क्लासेस ज़्यादातर बच्चे आजकल इंटरेस्टफुल नहीं ले रहे हैं। ठीक है, उनको लगता है यार ऑनलाइन क्लासेस में क्या ही समझ में आ रहा है, क्या ही कर लेंगे, एक, एक माहौल नहीं बन पा रहा। लेकिन दिस इज़ एक्सट्रीमली रॉन्ग, क्योंकि अगर ऑनलाइन Syllabus में आपका जो ऑनलाइन क्लासेस में आपका जो कंटेंट है, आपका जो Syllabus है, मैम तो कवर कराती जा रही हैं और आप उसके हिसाब से आगे बढ़ नहीं रहे हो, तो आपका Syllabus तो वहीं पाइल अप होता जा रहा है ना, आपको तो उतना आगे भी करना पड़ेगा। वही चीज़ है। तो अपने ऑनलाइन क्लासेस को, चाहे वो ट्यूशन हो, चाहे वो स्कूल से रेगुलर क्लासेस हो चल रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस, जाना चाहिए। और जो बच्चे जो आजकल यूपी साइड में बच्चे हैं, ठीक है, उनके तो, उनका तो स्कूल भी खुल चुका है या खुलने वाला है, तो आप लोग डेफिनेटली स्कूल जाइए। मैं तो हमेशा यही कहूँगी कि definitely go to school, school जाइए, प्रिकॉशंस लेके जाइए, पेरेंट्स को मनाइए, प्रिकॉशंस लीजिए, बट गो टू स्कूल, अपने डाउट्स को क्लियर कर लो। तो अपनी ऑनलाइन क्लासेस को रेगुलर लेना ज़रूरी है। They should be focused completely, इनके ऊपर आपको कम, आपका कंप्लीट फोकस होना चाहिए। हो सकता है उसमें मैम कुछ इंपॉर्टेंट बता रही हूँ, कुछ tips बता रही हूँ कि किस तरीके से पढ़ना चाहिए, कुछ इंपॉर्टेंट असाइनमेंट बता रही हूँ, कोई वर्कशीट दे रही हूँ, आपको पता ही नहीं है। लेकिन हाफ द टाइम पता है आपको क्या होता है, उन असाइनमेंट्स और उन वर्कशीट्स में से ज़्यादातर क्वेश्चंस होते हैं। तो इसलिए उन असाइनमेंट्स और उन वर्कशीट्स को ध्यान में रखना, को इम्पॉर्टेंटली समझना बहुत ज़रूरी है, और वो तभी कर पाओगे जब आप ऑनलाइन क्लासेस को ध्यान से लोगे। और वहीं साथ-साथ ऑनलाइन क्लासेस लेते हुए छोटे-छोटे नोट्स बनाओ, ज़रूरी नहीं है बहुत बड़े-बड़े लंबे-लंबे नोट्स बनाओ। मैम जो बोल रही है इंपॉर्टेंट है उसको लिख डालो, वहीं छोटे-छोटे नोट्स बनाओ, वहीं हल्की-हल्की हेडलाइंस डाल लो, तो आपको पता रहेगा कि मुझे ये करना है और उसके बाद तुरंत ये कर डालो। ठीक है। Next, important is best, else can rest. Exactly, बिल्कुल ज़रूरी है। मैम ने कुछ इंपॉर्टेंट बता दिया, सीबीएसई के Syllabus में आपने देखा ये ये चीज़ें इंपॉर्टेंट दिख रही हैं यार, पिछले साल के पेपर देख लिया, ये ये इंपॉर्टेंट दिख रहा है, कर लो, उससे पहले प्रायोरिटाइज करो। उसके बाद जो आपको लगता है कि ये थोड़े कम इंपॉर्टेंट है उनको भी करना ज़रूरी है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उन्हें पहले कर डालो।
तो आधा Syllabus तो आपका वहाँ कवर हो गया। बचा बाद में जो थोड़ा आपको लगता है लेस इंपॉर्टेंट है, लेकिन मान के चलना वो लेस इंपॉर्टेंट भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए कभी भी उसे अवॉइड मत करना कि सोच लो कि ये तो इम्पोर्टेंट ही नहीं है, करेंगे ही नहीं। करना उनको भी उतना ही ज़रूरी है, ठीक है। तो पहले इम्पोर्टेंट पोर्शन ख़त्म कर लो, उसके बाद लेस इम्पोर्टेंट कर लेना। स्टडी ब्रेक्स लेना बीच बीच में ज़रूरी है, क्योंकि एक रेगुलर दो तीन घंटे, एक घंटे, डेढ़ घंटा पढ़ते पढ़ते आपका कंसंट्रेशन लेवल डगमगाने लगता है, फोकस हटने लगता है। ऑब्वियस सी बात है। थोड़ा अपने आप को फ्रेशन अप करना, पाँच दस मिनट को घूम कर आ जाना बहुत ज़रूरी है, ताकि दिमाग में फिर से वो फ्रेशनेस आ जाए और उसके बाद आप फिर से पढ़ने पे डेडिकेशन के साथ पढ़ सको। इसलिए ठीक है, ब्रेक लेना ज़रूरी है। लास्टली अपने आप को मोटिवेटेड रखना बहुत ज़रूरी है। डल फील करना, यार इतना नहीं, बोर लग रहा है, नहीं कर पा रहे हैं, ये चीज़ नहीं कहनी है। कहो मैं कर लूँगा, ये मुझे करना है, कैसे नहीं होगा, बिल्कुल होगा। और फोकस रखना, दिमाग को शांत रखना बहुत ज़रूरी है। So all these tips are very important for you, so please make sure कि आप इन्हें फॉलो करें, कवर करें अपना Syllabus Time से एंड प्रिपेयर वेल। और साथ ही साथ में दिसंबर के मिड तक, दिसंबर के मिड तक इसे ख़त्म कर लो, उसके बाद उसका रिवीजन करना भी उतना ही ज़रूरी है। जनवरी ऑनवर्ड्स आप मॉक टेस्ट, सैम्पल पेपर्स कर सकते हैं। क्लियर? सो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया हो, ये पूरी टिप्स समझ में आई हो कि किस तरीके से आप इनको कवर कर सकते हो अपने पूरे Syllabus को। आई होप ये यूजफुल लगा आपको। So stay tuned everyone, do follow them, बिल्कुल फॉलो करिए, आपको अच्छा लगेगा, you will be benefited definitely. ठीक है, stay tuned everyone for further updates. I will be back very soon for yet another videos. Thank you everyone.